नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel unique study 360 में। तो आज हम डिस्कस करेंगे अपना बायोलॉजी का नेक्स्ट टॉपिक जिसका नाम है hormones. हम जानेंगे कि हम ह्यूमन बॉडी जो होती है उसमें बेसिकली जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट hormones हैं वो कौन-कौन से हैं, उनका क्या नाम है और वो कहाँ से सिक्रीट होते हैं, hormones कहाँ बनते हैं वो, क्योंकि एग्ज़ाम में ये एक या दो नंबर का क्वेश्चन पूछा जाता है, ये कौन सा हार्मोन कहाँ से बनता है और hormones का कौन सा काम होता है। तो चलिए अपनी छोटी सी क्लास स्टार्ट करते हैं और छोटी सी क्लास में आपको बहुत सारा नॉलेज मिलेगा। ये एक छोटी सी क्लास आप मान लीजिए कि आपके किसी न किसी पेपर में आपको एक या दो नंबर दे के जाएगी और एक अच्छा सा नॉलेज गेन करेंगे आप कि हमारी बॉडी में कौन सा हार्मोन कहाँ से बनता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी आज की क्लास जिसका नाम है hormones. सबसे पहले हम जानेंगे hormones होते क्या हैं, hormones क्या होते हैं दोस्तों। Hormones are substance in your body that influence growth and development, यानी hormones जो होते हैं वे हमारी बॉडी में जो ग्रोथ होती है और डेवलपमेंट होता है उसको इन्फ्लुएंस करते हैं। हमारे जो हमारी बॉडी ग्रोथ करती है वो इस hormones के ज़रिए ही हमारी बॉडी ग्रोथ करती है। अगर वो इन्फ्लुएंस ना करे तो हमारी बॉडी में ग्रोथ नहीं होगा। तो एक तरीके से देखा जाए तो ग्रोथ के कारक जो होते हैं हमारी बॉडी में वो hormones होते हैं। फिर क्या है कि hormones are chemical substance that act like messenger molecules in the body, यानी ये जो जो केमिकल्स होते हैं, ये जो hormones होते हैं केमिकल की तरह ट्रीट किए जाते हैं, केमिकल की तरह काम करते हैं हमारी बॉडी में, लाइक मैसेंजर की तरह मॉलिक्यूल, इनके मॉलिक्यूल जो है मैसेज मैसेंजर की तरह बॉडी में काम करते हैं। मतलब एक पार्ट को ख़त्म करने के बाद दूसरे पार्ट पर पहुंच जाते हैं, इनका काम ये होता है। The travel to other part, one part to another part to the body where the help control how cell and organs to their work, यानी हमारी बॉडी में जो सेल्स हैं, कोशिकाएँ हैं, ऑर्गन जो हैं वो कैसे काम करते हैं उन तक मैसेज पहुंचाती हैं ये, और उनमें जो है उनमें चेंजिंग करती हैं, उन्हें इन्फ्लुएंस करती हैं कुछ बॉडी में चेंजिंग करने के लिए, ताकि हमारी बॉडी की ग्रोथ हो सके। और जो ये hormones होते हैं ये सेल और ऑर्गन्स दोनों को कंट्रोल करते हैं। जैसे हम जैसे हमारी बॉडी का जो इंसुलिन हार्मोन होता है ये कहाँ पर made by the beta cell in pancreas, यानी बीटा सेल की पेनक्रिया से जो इंसुलिन हार्मोन निकलता है वो क्या करता है, उन्हें reach into the blood, जैसे हमारे ब्लड में पहुंचता है insulin help regulate how the cell of the body use glucose, यानी हमारी बॉडी जो है शरीर में जो ग्लूकोज का यूज़ करती है कोशिका, वो कैसे यूज़ करती है उसको कंट्रोल करता है जो हमारा इंसुलिन होता है, जो पेनक्रियाज के बीटा सेल से सिक्रीट होता है। तो हम देखते हैं कि हमारे कौन कौन से मेजर hormones हैं ह्यूमन बॉडी में जो अक्सर हमारे एग्जाम में पूछे जाते हैं और हमारी बॉडी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो list of important hormones and their functions. सबसे पहला हार्मा सबसे पहला हमारा जो hormones है वो है harmones ऑफ थायराइड। थायराइड ग्रंथि से जो हार्मोन निकलते हैं उनमें कौन कौन से जो hormones होते हैं वो होते हैं। Thyroid gland basically release two hormones Triiodothyronine T three and thyroxine T four which help in controlling the metabolism of our body. Metabolism का मतलब क्या होता है? हमारी बॉडी जो हमारे भोजन से एनर्जी प्राप्त करती है और एनर्जी को एटीपी बनाती है, फिर सेल में पहुंचती है, हमारी पूरी बॉडी का विकास होता है। तो जितने भी केमिकल रिएक्शन हमारी बॉडी में होते हैं उनको क्या कहते हैं? उनको हम कहते हैं मेटाबॉलिज्म रेट। तो मेटाबॉलिज्म रेट को ये थायरॉक्सिन हार्मोन और ये जो हमारा टेरिप्टोथायरिन हार्मोन टी थ्री निकलता है ये कंट्रोल करता है। Further these hormones regulate weight, हमारी बॉडी का वेट कितना है, डिटरमाइंस एनर्जी लेवल, हमारी बॉडी में एनर्जी लेवल क्या है, और internal body temperature, skin, hair, E T C, इन सब का कंट्रोल जो होता है वो हमारा क्या करता है, थायराइड हार्मोन जो निकलते हैं वो कंट्रोल करते हैं। फिर नेक्स्ट हमारा हार्मोन आता है insulin. This hormones is released by the pancreas. ये, ये हमारा जो कभी-कभी एग्जाम में सीधे सीधे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि जो इंसुलिन hormones है ये कहाँ से रिलीज होता है, इसे कौन सिक्रीट करता है, तो ये इंसुलिन जो है हमारी पेनक्रियाज के बीटा सेल में बनता है। ये, ये पेनक्रियाज होती क्या है, leaf like gland located in the abdominal cavity behind the stomach. Stomach के पीछे और किडनी के ऊपर जो एक लीफ टाइप की बनी होती है उसे वो क्या होती है, वो एक पेनक्रियाज होती है, वहीं से हमारा जो है ये हार्मोन जो है सिक्रीट होता है। It allow the body to use glucose, यानी ये क्या करती है, बॉडी को अलाउ करती है to use glucose sugar from carbohydrate, जो फैट आई उसको तोड़ के शुगर को बनाना, शुगर को यूज़ करना, उससे एनर्जी बनाने का काम जो रेगुलेशन होता है, ग्लूकोज को फर्दर कन्वर्ट करना, फिर ग्लूकोज को सेव करना, ग्लूकोज से सुक्रोज का निर्माण करना, ग्लाइकोज का निर्माण करना और उसे जो है जो फूड है अतिरिक्त फूड के रूप में स्टोर करना, ये सब काम कौन करता है, ये इंसुलिन करता है। और इंसुलिन क्या है, it help in keeping blood sugar level from getting too high. Blood sugar level को हाई करने में ये मदद करता है। अगर ब्लड शुगर लेवल हाई हुआ तो उसे क्या कहते हैं, हाइपरग्लाइसेमिया। क्वेश्चन ये भी कभी-कभी पूछ लिया जाता है कि ब्लड शुगर जब होता है हाई हो जाता है जिसका ब्लड शुगर बीपी, तो उसे क्या कहते हैं, उसको हाइपरग्लाइसेमिया कहते हैं। और टू लो जो बहुत कम हो जाता है ब्लड प्रेशर तो उसको क्या कहते हैं, हाइपोग्लाइसीमिया। अगर हाइपरग्लाइसेमिया तो बहुत ज़्यादा और हाइपोग्लाइसीमिया तो बहुत कम। तो ये हुआ हमारा इंसुलिन का। नेक्स्ट आता है थ्री नंबर हमारा oestrogen. It is a female sex hormone release by the ovaries. ये जो हमारा एस्ट्रोजन है ये फीमेल सेक्स हार्मोन है, ये कहाँ से रिलीज होता है, ये ओवरीज से रिलीज होता है। इसे कौन बनाता है, ये ओवरीज बनाती हैं। It is responsible for the reproduction, fertility में रिप्रोडक्शन जो होता है, प्रजनन, उसमें सहायक होता है। मेंस्ट्रुएशन एंड मेनोपॉज एक्सेस, यानी मेंस्ट्रुएशन साइकिल जो चलती है फीमेल्स में उसके लिए ये उत्तरदायी होता है। और मेनोपॉज जो, जो मेंस्ट्रुअल साइकिल होती है उसको रोकने और चलाने में दोनों में ये एस्ट्रोजन जो है वो मदद करता है। फिर क्या है, excess of oestrogen in the female body increase the risk of breast cancer. अगर बॉडी में जो है ये जो हमारा एस्ट्रोजन है ये ज़्यादा हो जाता है महिलाओं में तो क्या होता है, ये ब्रेस्ट का कैंसर बनाता है, ब्रेस्ट का कैंसर बनाता है, यूटेरस का कैंसर बनाता है, डिप्रेशन होने लगता है, मूडीनेस होने लगती है, और, और क्या मूडीनेस होने लगती है। और if the estrogen level is less, और अगर एस्ट्रोजन लेवल लेस होता है तो female body then it lead to acne. Acne मतलब मुहासे। जब एस्ट्रोजन का जो मात्रा है बॉडी में कम होने लगती है तो क्या होता है, मुहासे निकलने लगते हैं, स्किन में घाव बन जाते हैं, स्किन की तो स्किन जो है थिन हो जाती है, पतली हो जाती है और हेयर लॉस होने लगता है। तो ये मेन काम जो है ये हमारे एस्ट्रोजन के होते हैं। अगला हमारा जो है वो है प्रोजेस्ट्रॉन। प्रोजेस्ट्रॉन का कौन सा काम होता है, प्रोजेस्ट्रॉन कहाँ बनता है? प्रोजेस्ट्रॉन जो होता है, progesterone hormone is produced in the ovaries, ये भी ओवरीज में बनता है। The placenta when a woman gets pregnant and the adrenal gland, यानी ये जो, ये जो हमारा प्रोजेस्ट्रॉन होता है ये कहाँ बनता है, ओवरीज में बनता है और ये प्रेगनेंसी में मदद करता है। It stimulate and regulate various function, pregnancy और बॉडी में जो भी अदर फंक्शन होते हैं उनको रेगुलेट करता है। It plays a important role in maintaining pregnancy, pregnancy को मेंटेन करने में जो है प्रोजेस्ट्रॉन का एक बड़ा हिस्सा, प्रोजेस्ट्रॉन जो है बड़े तौर पे भाग लेता है प्रेगनेंसी को कंप्लीट करने में। It help body to prepare for constipation pregnancy, मतलब, अ, प्रेगनेंसी के दौरान जो भी असुविधाएँ होती हैं, प्रेगनेंसी कॉन्स्टिपेशन होती हैं, उनको रिमूव करने में प्रोजेस्ट्रॉन क्या है वो काम करता है। और मेंस्ट्रुअल साइकिल जो मंथली साइकिल होती है उसको कंप्लीट करता है। When pregnancy does not occur, जब प्रेगनेंसी नहीं होती है तो प्रोजेस्ट्रॉन लेवल ड्रॉप हो जाता है एंड मेंस्ट्रुअल साइकिल अकर, जब प्रेगनेंसी नहीं होती है तो प्रोजेस्ट्रॉन लेवल जो है वो ड्रॉप हो जाता है एंड मेंस्ट्रुअल साइकिल अकर, तब मेंस्ट्रुअल साइकिल स्टार्ट हो जाती है। It also play a role in sexual desire, जो, जो सेक्स एक्टिविटी होती है उसमें भी प्रोजेस्ट्रॉन का एक बड़ा रोल होता है। फिर नेक्स्ट हार्मोन जो है हमारा वो है प्रोलैक्टिन हार्मोन। प्रोलैक्टिन हार्मोन क्या होता है? This hormone is released by the pituitary gland, ये हमारी जो पीयूष ग्रंथि है उससे रिलीज होता है after child birth for lactation, यानी जो प्रोलैक्टिन हार्मोन जो है जो महिलाओं में जब महिलाएँ जब बच्चे को जन्म देती हैं तो जो बच्चे को दूध पिलाया जाता है उस, उसके सिक्रीशन में जो प्रोलैक्टिन हार्मोन है ये मदद करता है। Which enable female to breast feed, यानी जो ब्रेस्ट में जो दूध होता है बच्चे को जिससे महिलाएँ दूध पिला सकें उसके जो उत्सर्जन उत्कर्षण जो होता है उस उत्सर्जन जो दूध का होता है ब्रेस्ट में, तो उसके किसके कारण होता है, वो लैक्टेशन के कारण होता है। उस वो लैक्टेशन हार्मोन के कारण ही महिलाएँ बच्चों को दूध पिला पाती हैं। Levels of prolactin hormone rise during pregnancy, और हार्मोन ये जो प्रोलैक्टिन hormones है ये प्रेगनेंसी के दौरान जो है इसकी मात्रा अपने आप बढ़ जाती है। It is also play an important role in fertility, fertility में भाग लेता है, इनहिबिशन, और ये जो inhibited follicle stimulating hormone F S H होता है और gonadotropin releasing hormone G N R H, G N R H होता है, इसको सिक्रेट करने में प्रोलैक्टिन हार्मोन जो है वो हेल्प करता है।
नेक्स्ट हमारा आता है टेस्टोस्टेरोन। टेस्टोस्टेरोन क्या होता है? It is a male sex hormone. Testosterone जो है एक मेल सेक्स हार्मोन है। It is an anabolic steroid by nature which help in building body muscle, यानी बिल्डिंग बॉडी मसल को एनाबॉलिक रेट को बढ़ाता है इन मेल में। It plays an important role in the development of male reproductive tissue, और मेल के रिप्रोडक्टिव टिश्यू जो हैं उनको कंप्लीट करने में टेस्टोस्टेरोन की एक बड़ा, बहुत बड़ी हेल्प होती है। Testy testis and prostate. It also promotes secondary sexual characteristics like increasing the mass mass जो मसल्स होती है उनके मास को मास को बढ़ाना, बोन्स को मजबूत करना, growth growth of body hair, शरीर को जो मजबूत करना, हेयर को बड़े करना। It testosterone is secreted insufficient, अगर ह्यूमन बॉडी में टेस्टोस्टेरोन जो है ज़्यादा सेक्रेट होने लगेगा then may lead to abnormalities, यानी एबनॉर्मलिटी नॉर्मल चीज़ें जो हैं वो एबनॉर्मल हो जाएंगी, including frailty and bones. Frailty का मतलब होता है दोस्तों जो हड्डियां हैं वो दोषपूर्ण हो जाएंगी, बॉडी जो है मतलब एक वे में बॉडी नहीं रहेगी, वो एबनॉर्मल बॉडी हो जाएगी अगर टेस्टोस्टेरोन का सिक्रेशन बॉडी में ज़्यादा होने लगता है। फिर हमारा आता है सेरोटोनिन। सेरोटोनिन हार्मोन क्या होता है? It is a mood boosting, ये एक मूड बूस्टिंग hormones होता है। Affect hormone also known as nature's feel good chemicals, यानी ये केमिकली जो ऐसे फील कराता है, ये मूड hormones होता है, मूड को बनाता है, कैसा हम महसूस कर रहे हैं, फील कर रहे हैं। It is associated with the learning, किस ये क्या कराता है, किससे रिलेटेड होता है ये? लर्निंग मेमोरी से, रेगुलेटिंग स्लीप, जो स्लीप साइकिल होती है हमारी, डाइजेशन होता है, रेगुलेट्स करता है मूड, सम मस्कुलर फंक्शंस। उसके बाद due to the imbalance of serotonin in the body, अगर जो सेरोटोनिन की मात्रा जब हमारी बॉडी में इम्बैलेंस हो जाती है तो ये ये क्या करती है, low level of serotonin causes the depression. तो हम जब सेरोटोनिन की मात्रा कम होगी तो हम डिप्रेशन में चले जाएंगे। माइग्रेन, हमारे सिर में दर्द होगा। माइग्रेन का मतलब क्या होता है, मतलब बीस से चौबीस घंटे तक सिर में लगातार दर्द होना, उसको क्या कहते हैं, माइग्रेन कहते हैं। वेट गेन, हमारा वेट बढ़ जाएगा। और फिर क्या है, इंसोमनिया। इंसोमनिया का मतलब होता है अनिद्रा, हम मतलब नींद नहीं आती। जब आदमी टेंशन में होगा तो ऑब्वियस सी बात नींद नहीं आएगी। और उसके बाद आता है क्रेवलिंग। क्रेवलिंग का मतलब लालसा, किसी चीज़ की लालसा होगी, कन्फ्यूजन होगा। सेडिटेशन, सेडिटेशन का क्या मतलब होता है, सेडिटेशन का मतलब होता है दोस्तों जैसे जब हम एकदम बेहोश की अवस्था में पहुंच जाते हैं, मतलब बहुत ज़्यादा मतलब बेहोश होने की कगार जो होती है उसे सेडिटेशन कहते हैं। नेक्स्ट हमारा आता है कार्टिसोल। कार्टिसोल क्या करता है, this hormone is produced by the adrenal gland. Cortisol hormone जो है ये एड्रिनल ग्लैंड के द्वारा सेक्रेट होता है। It help it helps you to stay healthy and energetic, मतलब ये क्या करता है, आपको हेल्दी बनाता है और एनर्जेटिक महसूस कराता है। Its main role is to control physical and psychological stress, यानी फिजिकल और साइकोलॉजिकल स्ट्रेस जो है हमारी बॉडी में उसको रिमूव करता है। In danger condition it increase heart rate, जब हम डेंजर कंडीशन में होते तो हमारी हार्ट रेट बढ़ जाती है तो उसके कारण होती है, वो कार्टिसोल के कारण होती है। ब्लड प्रेशर बढ़ता है कार्टिसोल के कारण, रिस्पायरेशन बढ़ता है कार्टिसोल के कारण।
At stressful time body secrete cortisol to cope up with the situation. जब हम किसी डेंजर सिचुएशन में होते हैं तो सिचुएशन को निपटने के लिए जो हमारे अंदर एक प्रोसेसिंग होती है तो वो जो कॉर्टिसोल बनता है वही करता है वो प्रोसेसिंग को। High level of cortisol consistently cause ulcer, मतलब मुँह अल्सर जो मुँह में छाले पड़ जाते हैं, हाई ब्लड प्रेशर होगा और क्या होगा, और हमारे बॉडी में क्या होगी, हमारे बॉडी में जो है एनेक्सिटी होगी। एनेक्सिटी मतलब चिंता, high level of cholesterol E T C. Similarly a low level of cortisol in the body causes alcoholism, यानी हम लोग नशे का शिकार हो जाते हैं, अल्कोहल पीने लगते हैं। A condition responsible for chronic fatigue syndrome. Chronic fatigue syndrome का मतलब होता है जो अत्यंत थकावट, जो बॉडी में बहुत ज़्यादा थकावट आती है, जब कॉर्टिसोल की मात्रा लो हो जाती है तो हमारी बॉडी में बहुत ज़्यादा थकावट आती है और हम बहुत थका हुआ महसूस करते हैं अपने आप को। नेक्स्ट हमारा आता है एड्रेनलिन। एड्रेनलिन क्या होता है? Adrenaline hormone is secreted in the medulla in the adrenal gland. Adrenal gland के मेडुला से सिक्रेट होता है। Well as some of the central nervous system and neurons, मतलब न्यूरॉन्स और नर्वस सिस्टम के सामंजस्य में जो सिक्रेट होता है एड्रिनल ग्लैंड से, वो एड्रिनल hormones होता है। It is also known as emergency, इसे इमरजेंसी hormones भी कहते हैं, because it is initiate the quick reaction with make the individual to think and respond quickly. जो हम तुरंत रिस्पॉन्स करते हैं ना, कोई हमको धक्का दिया, हमको गुस्सा आया, हमने उसको मार दिया, तो ये क्या होता है, ये एक इमरजेंसी हार्मोन होता है, एड्रेनलिन हार्मोन। क्विक रिएक्शन जिस, जिसके कारण होते हैं, किसके कारण होते हैं, वो एड्रेनलिन हार्मोन के कारण ही हम क्विक रिएक्शन करते हैं। It increase the metabolic rate, ये हमारे मेटाबॉलिक रेट को बढ़ाता है। डायलेशन ऑफ ब्लड वेसल्स, मतलब जो ब्लड वेसल का काम करने की जो प्रक्रिया है, डायलेशन है, वो किसके द्वारा होता है, एड्रेनलिन ग्लैंड के द्वारा होता है। Going to the heart and the brain, जो हमारा ब्लड हार्ट और ब्रेन की तरफ जाता है। During a stressful situation adrenaline quickly releasing the releasing into the blood. जब हम किसी ड्यूरिंग अ स्ट्रेसफुल सिचुएशन में होते हैं, गुस्से की सिचुएशन में होते हैं या दुख की सिचुएशन में होते हैं, तो एड्रेनलिन क्विकली रिलीज करता है ब्लड में and impulse to the organs, organs को इम्पल्स भेजता है, मूवमेंट भेजता है to create a specific response. उस रिस्पॉन्स के लिए इम्पल्स भेजता है। उसका इम्पल्स भेजने का काम जो होता है वो किसका होता है, एड्रेनलिन ग्लैंड का, सॉरी एड्रेनलिन हार्मोन का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है growth hormone, it is also known as somatotropin hormone. Next है हमारा growth hormone. ग्रोथ हार्मोन क्या होता है, एक सोमेटोट्रोपिन हार्मोन होता है, जिस बेसिकली प्रोटीन हार्मोन होता है। इसमें प्रोटीन होते हैं, इसमें 190 amino acids with are synthesize and secreted by the cell. Cell के द्वारा जो प्रोटीन्स सिंथेसिस की जाती है उसमें अमीनो एसिड के जरिए अमीनो एसिड और प्रोटीन होते हैं। तो बेसिकली ये ग्रोथ हार्मोन जो है एक टाइप की प्रोटीन होती है, सोमेटोस्टेटिन प्रोटीन जिसे बोलते हैं। और एंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड के एंटीरियर में बनती है। It stimulate growth, हमारी बॉडी की ग्रोथ, सेल प्रोडक्शन, सेल का प्रोडक्शन जो होता है, और cell recognition, boosting metabolism rate को बढ़ाएगा तभी तो हमारी बॉडी में ग्रोथ होगी। It is important in human body development. Human body का ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए जो है ग्रोथ हार्मोन बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का टॉपिक hormones, और जो मेजर हार्मोन जितने भी हैं जो हमारे एग्जाम में पूछे जाते हैं और जो हमारी बॉडी के लिए अत्यंत आवश्यक है वो हमने आपके साथ डिस्कस किए हैं। तो अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर ज़रूर करें, और मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।